नमस्कार, Oneindia Hindi में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ विवेक। चौबीस जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर के दलों के नेताओं के साथ बातचीत की थी और लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए चुनाव को लेकर चर्चा की। लेकिन चुनाव से पहले परिसीमन प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरा करना सरकार ने ज़्यादा ज़रूरी बताया। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि परिसीमन का मतलब क्या होता है, जम्मू कश्मीर में परिसीमन क्यों ज़रूरी है और सबसे बड़ी बात ये कि घाटी के नेता इसका विरोध क्यों कर रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं Parisiman Kya Hai. लोकतंत्र में आबादी का सही प्रतिनिधित्व करना ही परिसीमन प्रक्रिया का आधार होता है। इसके तहत आबादी का सही प्रतिनिधित्व हो सके, इसलिए लोकसभा और विधानसभा सीटों के क्षेत्र को दोबारा से परिभाषित या उनका पुनर्निर्धारण किया जाता है। इस पूरी प्रक्रिया के तीन मुख्य उद्देश्य हैं। पहला, चुनावी प्रक्रिया को ज़्यादा लोकतांत्रिक बनाने के लिए परिसीमन ज़रूरी होता है। हर राज्य में समय के साथ जनसंख्या में बदलाव होते हैं। ऐसे में बढ़ती जनसंख्या के बाद भी सभी का समान प्रतिनिधित्व हो सके, इसलिए निर्वाचन क्षेत्र का पुनर्निर्धारण होता है। दूसरा, बढ़ती जनसंख्या के मुताबिक निर्वाचन क्षेत्रों का सही तरीके से विभाजन हो सके, ये भी परिसीमन प्रक्रिया का अहम हिस्सा है। इसका उद्देश्य भी यही है कि हर वर्ग के नागरिक को प्रतिनिधित्व का समान अवसर मिले। और तीसरा, चुनाव के दौरान आरक्षित सीटों की बात कई बार की जाती है। जब भी परिसीमन किया जाता है तब अनुसूचित वर्ग के हितों को ध्यान में रखने के लिए आरक्षित सीटों का भी निर्धारण करना होता है। अब ये भी जान लीजिए कि जम्मू कश्मीर में परिसीमन क्यों जरूरी है। अब राजनीतिक तौर पर जम्मू कश्मीर और परिसीमन को समझना जरूरी है। कुछ दलों के द्वारा परिसीमन का विरोध इसलिए भी किया जा रहा है क्योंकि ऐसा होते ही जम्मू कश्मीर में सियासी समीकरण हमेशा के लिए बदलने जा रहे हैं। इसे इस तरह से समझा जा सकता है कि पुनर्गठन अधिनियम लागू होने से पहले तक जम्मू कश्मीर विधानसभा में कुल एक सौ ग्यारह सीटें थीं। इसमें कश्मीर के खाते में छियालीस सीटें, जम्मू के खाते में सैंतीस और लद्दाख के खाते में चार सीटें रहती थी। वहीं पी ओ के की चौबीस सीटों को भी इसी में गिना जाता था। अब वर्तमान परिस्थिति में लद्दाख की चार सीटें समाप्त हो चुकी हैं और जम्मू कश्मीर में सिर्फ एक सौ सात सीटें रह गई हैं। अब घाटी के नेता इसका विरोध क्यों कर रहे हैं ये भी आपको बता देते हैं। विरोध की वजह यह है क्योंकि अब कहा जा रहा है कि इस परिसीमन प्रक्रिया की वजह से सात सीटें और बढ़ाई जा सकती हैं और सबसे बड़ी बात है कि ये वो सात सीटें हैं जो जम्मू में बढ़ सकती हैं। ऐसे में कश्मीर में तो छियालीस सीटें ही रहने वाली हैं।
लेकिन जम्मू में यह आंकड़ा सैंतीस से बढ़कर चवालीस हो जाएगा। अब राजनीतिक लिहाज से ये एक तरह से बीजेपी को फायदा पहुंचा सकता है, तो वहीं पीडीपी और एनसी जैसी स्थानीय पार्टियों के लिए नई चुनौती खड़ी कर सकता है, क्योंकि ऐसा देखा गया है कि जम्मू में बीजेपी ने खुद को मजबूत कर रखा है, तो वहीं कश्मीर में पीडीपी और एनसी की अच्छी पकड़ है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।